करनाल की तरावड़ी अनाज मंडी में देर रात चौकीदारों और गौ तस्करों की भिड़ंत हो गई, जिसमें गौ तस्करों ने जवाबी कार्यवाही में चौकीदारों पर फायरिंग की, जिसमें वह बाल बाल बच गए, जिसकी तस्वीरें सीसीटीवी में कैद भी हो गई हैं। हालांकि घटना में किसी भी प्रकार का कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है। जानकारी के अनुसार तरावड़ी की अनाज मंडी से गौ तस्कर गायों को उठाने के लिए आए थे। जब तस्कर मंडी से गायों को उठा रहे थे तभी मंडी में तैनात चौकीदारों ने उनको देख लिया। जब चौकीदारों ने उनसे पूछा तो उन्होंने फायरिंग शुरू कर दी, जिसके बाद वह मौके से फरार हो गए। इस घटना से आसपास के दुकानदारों एवं लोगों में डर का माहौल व्याप्त है। उन्होंने प्रशासन से मांग की है कि गौ तस्करों पर अपना शिकंजा कसा जाए, अन्यथा गायों की दुर्दशा होती रहेगी। सूचना के बाद पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामले की जांच शुरू कर दी है। देखिए एक रिपोर्ट।
नाइट डोमिनेशन के दौरान हम पेट्रोलिंग पे थे और मैं नियर सोकड़ा पुलिया था जब हमारे को सूचना मिली कि गो तस्करों को आए और सामने से ये गाड़ी जो आपको सीसीटीवी फुटेज में दिख रही है और हमारे इनका आमना सामना हुआ तो इन्होंने फायर किया और भी फायर करके ये जस्ट हमारे को क्रॉस किए। उसके बाद फिर हमने इनको घीड़ तक इनको चेज़ किया है, बट क्या हुआ कि इनकी स्पीड हमारे से बहुत ज़्यादा थी, क्योंकि जो लोग भी इस प्रकार के पशु, जो हमारी गाय माता रहती है, गाय माता को जो इस प्रकार के व्हीकल्स लेते हैं तो फिर वो बहुत हैवी स्पीड में किसी भी चीज़ को,
तो मतलब पुलिस की टीम पे भी गोली चलाई है?
पुलिस की टीम को देख के ही गोली चलाई है।
गोली चलाई है।
सर कितने व्यक्ति थे?
या मंडी में भी गोली चलाई है पहले उन्होंने चौकीदारों पर?
जो मेरी सूचना है ना उसके अनुसार मैं जैसे ही आया हूँ वो गाड़ी का मेरे से आमना सामना हुआ है और उन्होंने एक फायर करके और फिर वो मेरे को निकले।
सर वह व्यक्ति कितने थे? कोई पहचान हुई है अब तक?
व्यक्ति अभी नहीं मैं कुछ कह सकता कि गाड़ी में कितने व्यक्ति थे।
नंबर प्लेट थी गाड़ी में?
गाड़ी नंबर प्लेट जो थी वो रात का टाइम था, मैं अभी नहीं देख पाया हूँ, बट जो रूट के उनके सीसीटीवी कैमराज हैं उनको हमने देखा है, कुछ लीड भी हमें मिली है और सीआईए की टीम को भी हमने बुलाया है यहाँ पे उस चीज़ को चेकआउट करने के लिए, और कंप्लेंट के आधार पे हम उनके खिलाफ कार्रवाई करेंगे।
तो सिर्फ रात को शोरूम पे भी तोड़फोड़ हुई थी वाई के गारमेंट्स, उसमें क्या निकल कर सामने आया?
जी जी, शोरूम पे जो तोड़फोड़ हुई थी वो यहीं के आइडेंटिफाई हो चुके हैं लड़के। एक लड़के का वो नाम रात को बता रहे थे, बाकियों का हमने जो है उनको आइडेंटिफाई कर दिया है और उनके बयान पे पर्चा दर्ज कर रहे हैं। अभी वो एडमिटेड हैं, थोड़ा उनको रात के समय अनकॉन्शियस थे, तो जैसे ही अब वो हमारे को स्टेटमेंट देंगे उनके खिलाफ एफआईआर लॉन्च करेंगे।
जी। तो कोई वजह पता चल पाई कि क्यों?
वजह एक उन्होंने बताई कि ये इनमें से 2-3 लड़के जो थे उनकी दुकान पे 3-4 दिन पहले सामान जो उनको रेडीमेड गारमेंट्स की शॉप है तो वो उधार लेने के लिए आए थे और उन्होंने मना कर दिया था। तो इस बात को लेके फिर उन्होंने अटैक किया दुकान पर और आगे की स्थिति आपको पता।
सर यहाँ पर गौशाला वगैरह भी है, तो आगे आप अपनी गश्त बढ़ाने की कोशिश करेंगे?
जी बिल्कुल, गश्त बढ़ा दी गई है, ऐसा नहीं है कि गश्त बढ़ाई नहीं है, गश्त ऑलरेडी 3-4 दिन से बढ़ाई गई है। और अभी मैंने उच्च अधिकारियों से भी बात की है और इस मामले में और दोनों मामलों में CIA को हम लेके और फिर आगे करेंगे।
तो ये आप देख सकते हैं इंस्पेक्टर।
क्या है और वो उन पे गौवा, 2-3 गौवा थी वहाँ पे, उसके लोड कर रखी थी और वो लोड करने की कोशिश कर रहे थे। जैसे ही हमने उनको हटाना शुरू करा तो लड़ाई झगड़े पे और वो उतर आए और उन्होंने साथ में वो बंदूकें वगैरह ले रहे थे, उन्होंने गोलियां चलाई। जैसे ही हमने वो पत्थर बरसाने लगे उन पे और ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने गोलियां चलाई और जिससे हम डर गए और हम भाग गए। उन्होंने हमारा पीछा करा गाड़ी से और इसके रात हमने पुलिस में मान लो उन्होंने फ़ोन करा होगा, 100 नंबर पे करा होगा, तो रात कोई मतलब सुनवाई नहीं। तो मेरी सवेरी SHO साहब से 10, 10:15 बजे बात हुई, तो SHO साहब शहर में भी कोई कल दंगा फसाद हुआ तो उस मीटिंग में व्यस्त थे, अभी अभी पहुंचे हैं और जैसे भी कार्रवाई होगी तो ये CCTV में अभी हमने देखा है, CCTV में साफ नज़र आ रहा है वो जो अपने हमारे चौकीदार से वो पत्थर बरसा रहे हैं और उधर से गाड़ी भी आ रही है।
तो CCTV में भी आया था।
और मैं सरकार से एक और बात करना चाहूँ, ये मंडी का मसला है, साथ के साथ हमारे यहाँ एक गौशाला है GT road पे, उसमें 2000 से ज़्यादा गौएँ हैं, वहाँ पे तो सिर्फ 2 ही चौकीदार हैं। अगर ये ऐसा यहाँ सेफ्टी नहीं रही तो वहाँ तो 2000 गौओं को उठा के ले जाएगा कोई। मैं सरकार, मेरा नाम शिशपाल गुप्ता है।
क्या नाम है आपका? तो ये आप देख सकते हैं मंडी के प्रधान है और इस समय जो मंडी
में चोरी की घटनाएं बढ़ जाती हैं, उसको देखते हुए हमने चौकीदार की व्यवस्था की है। और रात का ये जो गौ से हमने बचाव किया है, ये हमारे चौकीदारों की बहादुरी का परिणाम है। 8 चौकीदार हैं, उन्होंने बड़ी बहादुरी दिखाई, लेकिन उनके पास हथियार थे, इस करके उनको थोड़ा सा पीछे हटना पड़ा। हम पुलिस प्रशासन से यही प्रार्थना करते हैं कि इनकी गश्त बढ़ाई जाए।
तो गोली भी चलाई उन्होंने, देखा कैमरे में,
हाँ, गोली भी चलाई है रात को, CCTV में हमने अभी देखा है, उन्होंने गोली भी चलाई है।
तो क्या कार्रवाई चाहेंगे?
हम यही चाहेंगे कि पुलिस की थोड़ी सी गश्त इसमें बढ़ती चली जाए, जिसमें जो असुरक्षा का माहौल अब पैदा हुआ है वो हमें सुरक्षा इसमें प्रदान करे।
क्या नाम है आप?
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।